350 सीसी और 650 सीसी सेगमेंट में डोमिनेट करने के बाद अभी Royal Enfield का फोकस है 400 से लेके 450 सीसी सेगमेंट की जो बाइक्स है उस सेगमेंट में, जहाँ पे मिलती है Triumph Speed 400, Hero Maverick 440 और हार्ले डेविडसन 440X। और ये टाइप की बाइक्स जो है ये सेगमेंट में भी अभी Royal Enfield आने वाली है बहुत ही जल्दी, और एक्चुअली आ चुकी है अपनी adventure टूरर टाइप की बाइक लेके जो है Himalayan 450। लेकिन बहुत ही जल्दी और भी एक बाइक आने वाली है Royal Enfield की तरफ से वही सेम इंजन के साथ, जो होने वाली है Scram 450। पहले भी जो Himalayan मिलती थी मतलब Himalayan 411, उसके साथ भी एक Scram 411 आती थी जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुई थी उस टाइम में, और अभी ये Scram 450 भी आने वाली है क्योंकि इसमें भी सेम चीज़ मिलने वाली है मैक्सिमम जो Himalayan में मिलती है, थोड़ा बहुत चेंजेस और ट्वीकिंग के साथ ये बाइक इंडिया में मिलेगी, तो ये भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो सकती है। 400 450 सीसी सेगमेंट में अगर देखा जाए तो यहाँ पे KTM भी बहुत ज़्यादा एक अच्छी दावेदार है, क्योंकि KTM Duke या फिर adventure 390 जो मिलती है अभी इंडिया में वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है उस सेगमेंट में अगर देखा जाए तो। तो ये सेगमेंट भी एक बहुत ही हॉट सेगमेंट है और इसी चीज़ को फोकस करते हुए यही 450 सीसी सेगमेंट में और भी दो बाइक आने वाली है। एक्चुअली एक है Hunter 450 जिसको भी देखा गया था टेस्टिंग करते हुए, लेकिन वो कोई अलग वीडियो में हम लोग बोलेंगे उसके बारे में। लेकिन अभी के लिए ये Scram 450 में क्या कुछ चीज़ मिलेगा वो चीज़ देख लेते हैं। तो यहाँ पे एक सिंगल सीट यूनिट देखा जाएगा और इसका जो बैक साइड है यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे अलग से कोई भी टेल लाइट नहीं दिया गया है, वही सेम Himalayan 450 जैसा लुक इसमें दिया जाएगा। पीछे की तरफ एलॉय व्हील्स के साथ मिलेगा ये बाइक और इसमें दोनों ही साइड में मिलेगा 17 इंच व्हील, मतलब कोई भी उतना लंबा या फिर बड़ा वाला व्हील बेस नहीं देखने को मिलेगा यहाँ पे। और जो एग्जॉस्ट है, इंजन है, ये सब चीज़ सेम मिलेगा। फ्रंट में भी अगर आप देखेंगे तो फ्रंट में जो सस्पेंशन दिया जाएगा ये एक टेलीस्कोपिक सस्पेंशन दिया जाएगा, ये यूएसडी नहीं होगा जो मिलती है Himalayan 450 में। इसके साथ साथ इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर एक 4 इंच टीएफटी डिस्प्ले होने वाली है राउंडेड, जो अभी मिलती है Himalayan 450 में भी। तो ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव और मॉडर्न है, तो यहाँ पे चेंजेस की कोई ज़रूरत नहीं होगा। फुट पेग्स को अगर देखा जाए तो ये थोड़ा सा पीछे के साइड में होगा, तो थोड़ा सा स्पोर्टीनेस भी आपको मिल जाएगा। टायर साइज की अगर बात किया जाए तो सामने मिलेगा 110 और पीछे मिलेगा 150, जो बहुत अच्छा खासा होने वाली है इस बाइक के साथ और इसका लुक के साथ बहुत अच्छा जाएगा। डुअल चैनल एबीएस जो स्विचेबल होगा, सामने मिलेगा 320 मिलीमीटर्स की डिस्क ब्रेक, पीछे मिलेगा 270 मिलीमीटर्स की डिस्क ब्रेक। सीट हाइट थोड़ी सी कम होने वाली है अगर Himalayan के साथ कंपेयर करेंगे, और ये होने वाली है 8 मिलीमीटर्स के नीचे। और ग्राउंड क्लियरेंस भी थोड़ा बहुत कम होगा क्योंकि यहाँ पे सस्पेंशन सेटअप को चेंज किया गया है, उसके साथ साथ टायर्स और व्हील बेस को भी चेंज किया गया है, तो यहाँ पे ग्राउंड क्लियरेंस भी थोड़ा बहुत कम तो ज़रूर होगा। इस बाइक में वही सेम 452 सीसी की single cylinder liquid cooled engine मिलने वाली है जो DOHC सेटअप के साथ आती है। 4 वाल्व है ये इंजन, 40.2 bhp और उसके साथ साथ 40 Nm की पीक टॉर्क मिलने वाली है और ये टॉर्क आपको लोअर आरपीएम से ही मिलना स्टार्ट हो जाएगा और हर एक पावर बैंड में ये टॉर्क आपको फील होगा। 6 स्पीड gearbox का भी सपोर्ट मिल जाएगा और यही इकलौती इंजन आती है Royal Enfield की तरफ से जो लिक्विड कूलिंग के साथ आती है, तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। प्राइसिंग को अगर देखा जाए तो इस बाइक की जो प्राइसिंग लगभग होने वाली है वो 2.3 लाख से लेके 2.5 लाख के बीच, मतलब लगभग ढाई लाख रुपए एक शोरूम प्राइसिंग के साथ ही ये बाइक इंडिया में लॉन्च हो सकती है। क्योंकि मार्केट में अगर कंपटीशन को देखा जाए तो ट्रायम्फ, हीरो, हार्ले डेविडसन और केटीएम ये सब बड़ी बड़ी ब्रांड है इस सेगमेंट में जो अभी के टाइम में तो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। लेकिन Royal Enfield का ब्रांड इमेज ऐसा है कि ये बाइक अगर इंडिया में आती है, ये बाइक लेके और यहाँ पे फीचर्स भी ठीक ठाक मिल जाती है, तो बहुत ज़्यादा पॉपुलर होने की चांसेस हो जाती है। और क्या-क्या चीज़ है जो इस बाइक में देना चाहिए था आपको लगता है, वो नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए। और अगर आपको ये बाइक पसंद है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं कोई और इंटरेस्टिंग वीडियो में।